दोस्तों दिल में कुछ करने का जजबा हो तो कोई भी मुकम उसके लें होता है इसे कुछ कर देखाए रूमा देवी ने जिनुने ना स्रीब देश में बलकि बिद्स में भी आपना नाम कमाया है रोमा देवी ने नारिशक्त सन्मान राष्टरपती मौधोय से सन्मनित हुए है उसी के साथ साथ ओब अलेवुड का महाना एक आमिता बचन के साथ भी स्टेश से आर कर चुके है तो आई फ्रेंड इस वीडियो में बात करते हैं रोमा देवी के बायोग्राफी और लाइफस्टाइल के बारे में चलिए जानते हैं किसे रोमा देवी ने एट क्लास ड्रपाउट से रश्टरपती भवन तक सफर तेके सबसे पहले अगर बात करें उनका रियल नेम रुमा देवी और निकनेम रुमा जी उनका जन्म 1989 में रजस्तान की बारमेड रावसर गाओं में हुआ है 2001 में उनका उमर 32 सल है और अगर बात करते हैं उनके एजुकेशन के बारे में उन्होंने अपनी स्कूल के सिख्या गाओं में पढ़ाई एट क्लास तक की है और उनका प्रफेशन फ्यासन डिजाइनर है आए बात करते हैं उनके रुमा देभी के क्यारियर और सुरुवात के जिन्दिगी के बारे में उनका बच्पन बहुत संगर्श बरा रहा जब ओ मात्र पांस साल के थे उनका मा गुजरगे क्लास एट दक पढ़ाई के बाद में उनको घरेल काम पे लगा दिया फिदाजी दूसरे सादी कर ली थी तो उनका अपने चाचा के पास छोड दिया बो बेल गाडी में 10 किलमेटर से पानी लाते थी और घर का बाकी सारा काम करते थी और साथ ही दादी के साथ कसिदाकरी काम सिक्ती थी उनका साथी 17 सल की उमर में कर दी थी उनको स्वसुरल घर का आर्थिक स्थिती भी इतना अच्छा नहीं था वह आपना पहला बेटा का इलाज नहीं कर पाए और उसका मत कौम उमर में हो गे यहां से रुमा देवी की जिबन में नया मोड आया उसके बाद वो कुछ करने की ठानी भच्छमन में दादि से सिखी का सिधा करी काम को दीब देवर स्वयम सहक समी दी बना कर शुरुबात की ताकि परिवार में कुछ आमदन हो सके काम की सुरुबात में दस महिला के एक सम्हु बना कर प्रत्यक महिला सो सो रूपे के एकर ठा करके एक सिलाई मेशिन खरी दी और स्थान्य वेपरी के लिए हैंडी क्राफ्ट प्याग कुछन कवर सहीद बहुत प्रड़क्ट वनाना सुरु कर दी थी बाद में उन्होंने समाजी कारिकता विक्रम सिंग के गडियांस में ग्रामेड विकास चेतना संस्ता के साथ जूडगे संस्ता पहले से ही महिला विकास के लिए कार्य करता था इस संस्तक के मारफ़त में सांदर प्रोड़क्ट बड़े-बड़े सहर में भेजना शुरू कर दिया जहां उनको आची कीमत के साथ सफलता भी मिली उसके साथ ही बड़ोसी सहर की 22,000 महिला को अपना काम पे जोड़ दी जिन्हें भी आची आर्थिक मदद मिली उनका प्रोड़क्ट जर्मानी, स्रिलंका, थाइलियांड, मालेसिया, सिंगापूर में भी ठ्यासोंसों में बड़े-बड़े डिजैनर के द्वरा प्रादसित के आजा चुके है रुमा देवी ने सदिगा महानायक अमिता वचन के साथ कौन बनेगा करोड़पती का स्पेश्याल एडिशन कर्मविर में भी हिसा ले चुके है इसके अलावा दोचर अठर में देश का सरबजो सन्मान नारीशक्ति पूरुसकर से भी रश्टरपती द्वरा सन्मानित हो चुके है इसके साथ ही पिछले दिनों में हाबाड़ उनिवर्सिट में आयोजित कनफरेश में सामिल हुई और जहां स्टुडेंट को कसिदी कला की बरिक्या सेयर की अब ही बात करते हैं रुमा जी के फ्यामिली के बारे में वो रिलिजन में हिंदू और जाती से जाट है ये साथ बेहन है जिसमें वो सबसे बड़ी है इसके अलाबा उनका दादी है जिससे वो कसिदाकारी काम सिके थे साल दोहजर पांच में उनका साधी जगदिर सिंग के साथ हुई थे और उनका एक पुत्र भी है जिसका नाम लक्सीद है अगर बात करें उनकी हवी की कुकिंग के साथ राजस्तानी देशी सौंग बहुत पसंद है ये स्तानिय कलाकार को सपोर्ट और प्रमोट करते है उसी के अलावा समाजी कारिक्रम में बढ़ चड़के हिस्सा लेते है उनका इंकम अपरस्मेटली 1 लाग टू लाग पर मौन्थ होता है ये अभी भी विलेज में रहते है दोस्तो ये एक साधरन महिला का और साधरन कहाई है उमीद करता हूँ आपको रूमा देवी की बायोग्राफी और लाइफस्टाइल आचा लोगा होगा आपका कीमती टाइम देखे विडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद